नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. महाराष्ट्र की सियासत से आप सभी बखूबी वाकिफ है। महाराष्ट्र में किस तरह से शिवसेना के प्रमुख और पूर्व मुख्यमंत्री uddhav thackeray संग बगावत कर बैठे 40 विधायक और आज 40 बागी विधायक उन्हें तमाम बड़ी-बड़ी चुनौतियां दे रहे हैं। मौजूदा मुख्यमंत्री eknath shinde और उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis उनकी मुश्किलों को बढ़ाते हुए दिखाई दे रहे हैं। वहीं दूसरी ही तरफ uddhav thackeray का गुट इंतजार कर रहा है बेसब्री से कि आखिरकार शिवसेना के चुनाव चिन्ह धनुष तीर पर चुनाव आयोग अपना फैसला कब सुनाएगा। 30 जनवरी की तारीख यहाँ पर फाइनल की गई थी फैसले के लिए, क्योंकि दस्तावेजों को सबमिट किया जा चुका है। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि फरवरी में यहाँ पर चुनाव आयोग अपना फैसला सुना सकता है। फिलहाल देखा जाए तो शिंदे गुट की तरफ से यही दावा किया जा रहा है कि बहुमत के आधार पर अब ये शिवसेना जो है वो उनकी होनी चाहिए। लेकिन 14 फरवरी के दिन सुप्रीम कोर्ट में 16 विधायकों की अयोग्यता पर भी फैसला सुनाया जाएगा। इसी बीच यहां पर महाविकास अघाड़ी गठबंधन को मजबूत करने में जुटे हुए हैं uddhav thackeray के साथ साथ एनसीपी प्रमुख शरद पवार। वहीं दूसरी ही तरफ उनके भतीजे वरिष्ठ नेता अजीत पवार भी बैठकें करते हुए नजर आ रहे हैं। तो वहीं सुप्रिया सुले भी बारामती को जिस तरीके से बीजेपी ने निशाना बना रखा है उसके लिहाज से वह भी लगातार अहम फैसले ले रही हैं। इसी बीच देखा जाए तो यहाँ पर एमएलसी चुनाव जो हाल ही में हुए हैं, उन एमएलसी चुनाव को लेकर यहाँ पर यही देखने को मिला कि कैसे यहां पर सभी पार्टियों ने अलग-अलग तरीके से ये चुनाव लड़े हैं। महाविकास अघाड़ी गठबंधन पर गौर किया जाए तो महाविकास अघाड़ी गठबंधन ने कहीं ना कहीं यहां पर बीजेपी को बेहद बड़ा झटका दे दिया। बीते कल जब नतीजे सामने आए इन चुनाव के, यही देखने को मिला कि यहां पर महाराष्ट्र के विधान परिषद चुनाव में महाविकास अघाड़ी ने 2 सीटों पर जीत हासिल की और बीजेपी को सिर्फ एक ही सीट पर जीत मिली है। नासिक में निर्दलीय उम्मीदवार को जीत मिलने से 5 सीटों में बीजेपी सिर्फ एक ही सीट पर सिमट गई और बीजेपी को सबसे बड़ा झटका तो नागपुर में लगा, जहां पर महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम devendra fadnavis और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी का जो क्षेत्र कहा जाता है, वहां पर देखा जाए तो महाविकास अघाड़ी गठबंधन जीत बोलती हुई नजर आई है। तो फिलहाल देखा जाए इन तमाम मुद्दों को ध्यान में रखते हुए और जिस तरीके से यहाँ पर uddhav thackeray का अध्यक्ष पद का कार्यकाल खत्म हो चुका है, uddhav thackeray के पास बहुमत नहीं है, उस लिहाज से देखा जाए तो आने वाले समय में कहीं ना कहीं शरद पवार एक अहम फैसला ले सकते हैं। अगर यहाँ पर uddhav thackeray की वजह से, शिवसेना की वजह से उनकी पार्टी पर आंच आती हुई नजर आती है, उनकी पार्टी बिखरती हुई नजर आती है, क्योंकि देखा जाए तो शिंदे गुट में एक एक करके पदाधिकारी, कार्यकर्ता, सांसद और विधायक शामिल होते हुए नजर आए हैं उद्धव गुट के। वहीं दूसरी ही तरफ यहां पर बारी आती हुई नजर आई महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के पदाधिकारियों की, वह भी शिंदे गुट में शामिल हो गए और वहीं देखा जाए तो राष्ट्रवादी कांग्रेस और कांग्रेस पार्टी के नेता भी शामिल होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसे में देखा जाए शरद पवार कहीं ना कहीं या तो अपनी पार्टी को अलग कर सकते हैं महाविकास अघाड़ी गठबंधन से, वैसे तो देखा जाए तो वह महाविकास अघाड़ी गठबंधन को बनाए रखना चाहते हैं, या फिर यहाँ पर लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर शरद पवार की अहम रणनीतियां हो सकती हैं। और इन्हीं तमाम रणनीतियों को ध्यान में रखते हुए बीजेपी जिस तरीके से निशाना बना रही है एमवीए को, उसे ध्यान में रखते हुए शरद पवार भी बैठकें करते हुए नजर आ रहे हैं। फिलहाल देखा जाए तो महाराष्ट्र में सियासत और भी गर्मा रही है। आगामी बीएमसी चुनाव के चलते साल 2024 में यहां पर विधानसभा चुनाव भी होंगे और साल 2024 में देश में लोकसभा चुनाव भी होने वाले हैं। शरद पवार का कहना यही है कि कैसे भी करके बीजेपी को सत्ता से हटाना है, केंद्र से हटाना है और पूरे ही विपक्ष को एकजुट होना पड़ेगा। तो इन्हीं तमाम रणनीतियों को ध्यान में रखते हुए uddhav thackeray का अध्यक्ष पद बचाने के लिए वह लगातार कोशिशें कर रहे हैं और इसी वजह से बैठकों का दौर भी जारी है। फिलहाल हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।